इस बात में कोई दोराई नहीं कि साल 2018 की बड़ी फिल्मों का गावाब बनने वाला है बदनोवत पैडमेन और रेट के बादा भागी भी बागी डू की इंतिजार है टाइगर श्रॉफ और दिसाप पतानी की प्यार की कहानी और उनके लिए होने वाला बेहिंतिहा कुन खराब बागी के दूसरे भाग की जान है इसकारण इस मूवी को लेकर मार्केट काफी गरम है इस साल 1990 में सल्मान खान बागी बनकर आये थे वो उनके लग बगावत थी क्योंकि निर्माता साजित नाडियावाला ने 2016 में एक नई बगावत शुरू कराई और अब टाइगर श्रॉफ को लेकर बागी बनाई गई को अब सिया खोराना यानि श्रदा कपूर की जगए नेहा यानि दिशाप पतानी से प्यार हो गया है बदलाओ ये भी है कि साबिर खान की जगए अमत खान ने निर्देशन के कमान अपने हाथ में ले कुछ नया ये भी है तो देखने को जरूर कुछ अच्छा ही मिलेगा दूसरे भाग में रंदी फुड़ा, मनोज वाजपई और प्रतीक बबबर भी है मूवी में जबर्दस्ट एक्शन और टाइगर श्रॉफ के कई हैरतंगे स्टन भी है मूवी की चर्चा का एक कारण टाइगर और दिशा का असल जिंदगी में रिलेशन्शिप का होना भी है टाइगर करीब दो घंटे की इस मूवी के अंदर काफी ज़्यादा एक्शन दिखाने वाले हैं वहीं करीब दो घंटे 25 मिनिट के इस मूवी को सेंसर बोर्ड ने UA सेटिफिकेट के साथ पास किया जानकारी के मुताबिक इस मूवी का बजट 70 करोड के आसपास है और अनुमान है कि ये मूवी पहले दिन 12 से 14 करोड के बीच कमाई करेगी मूवी बागी 2 की हाल ही मैडवांस बुकिंग भी शुरू हो चुकी है जिसको काफी अच्छा बताय जा रहा है और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें देखो देखो और आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या बागी 2 देखने जाएंगे या नहीं